आज मैं आपको बताने वाला हूँ N T A E P F O social secretary assistant and stenographer group C के यहाँ पे पोस्ट हैं अट्ठाईस सौ उनसठ, जिस, जिसके फॉर्म को मैं आपको रजिस्ट्रेशन से लेकर फाइनल प्रिंट तक आपको कैसे भरना है वो प्रोसेस मैं सारा आपको बताऊंगा। तो एक एक स्टेप मैं आपको बताऊंगा, पूरा फॉर्म मैं आपका आपके सामने यहाँ पे फिल करके देखूंगा। आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे मैंने आपको सरकारी रिजल्ट पे दिखाया भी है कि यहाँ पे कितनी पोस्ट है और यहाँ पे Stenographer की 185 पोस्ट है एंड छब्बीस सौ चौहत्तर SSA की पोस्ट है, जिसकी लास्ट डेट की अगर हम बात करें तो 26 अप्रैल इसकी लास्ट डेट है। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर रजिस्ट्रेशन वाले इस पर न्यू रजिस्ट्रेशन पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पे नीचे स्क्रॉल करना है। जैसे ही आप नीचे स्क्रॉल करना है, आपको यहाँ पे चेक बॉक्स चेक बॉक्स पे क्लिक करके आपको यहाँ से इसको कर देना है। उसके बाद आपके यहाँ पे आपका कैंडिडेट नेम भर देना है, जो आपके आपको यहाँ पे टेंथ की मार्कशीट के बेस पे आपको यहाँ पे डिटेल भरनी है। आपका फादर्स नेम, स्पेलिंग में कोई मिस्टेक नहीं होनी चाहिए, ये बात आपको केयरफुली ध्यान रखनी है। उसके बाद आपको अपनी माता का नाम भर देना है एंड आपको जो डेट ऑफ बर्थ दी हुई है आपके टेंथ की मार्कशीट में, आपको वही यहाँ पे फिल करनी है। उसको ध्यान में रखते हुए आपको इस फॉर्म को भरना है। और आइडेंटिटी टाइप की अगर हम बात करते हैं, आप यहाँ पे कोई सा भी आपका आईडी कार्ड का यहाँ पे नंबर भर सकते हैं। मैं यहाँ पे वोटर आईडी सेलेक्ट करूँगा, उसके बाद मैं उसके नंबर भरूंगा, लेकिन उससे पहले मैं आगे बढ़ जाता हूँ। अपने यहाँ पे एड्रेस की अगर हम बात करें तो जो भी आपका एड्रेस है वो आपको भर देना है। मैंने यहाँ पे अपना एड्रेस भर दिया है, सिंपल से मैं फिल कर देता हूँ। आपको यहाँ पे अपना विलेज एंड पोस्ट जो भी आपकी है, लोकल लोकेलिटी में आपकी तहसील आप यहाँ पे डाल सकते हैं। कंट्री में आपको इंडिया यहाँ पे सेलेक्ट कर देना है। <clears throat> उसके बाद आपको स्टेट की बात करें तो जो भी आपको स्टेट लगता है या ऑल इंडिया के लिए फॉर्म एलिजिबल है, तो अब मेरा यहाँ पे स्टेट राजस्थान है, तो मैंने यहाँ पे राजस्थान भर दिया। इस, इसके बाद मैंने अपना डिस्ट्रिक्ट भर दिया। जो भी अपना पिन कोड है आपको वो यहाँ पे फिल कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पे अपना ईमेल एड्रेस फिल कर देना है, जो भी आपका ईमेल है। ईमेल ध्यान रखनी है आपके पास वो लॉगिन होनी चाहिए। जब हमारा फॉर्म फाइनली सबमिट हो जाता है उसके ईमेल से हमको वेरीफाई करना होगा इसका अकाउंट को, तो ईमेल वही भरना जो आपकी चालू है प्रेजेंट में। उसके बाद यहाँ पे आपको कंफर्म ईमेल पे यहाँ पे क्लिक कर देना है और आपका ईमेल वापस से आपको कंफर्म कर देना है। इसके बाद आपको अपना मोबाइल नंबर केयरफुली यहाँ पे भर देना है। मैंने अपना मोबाइल नंबर यहाँ पे फिल कर दिया। उसके बाद आपको अपना कंफर्म मोबाइल नंबर इस वाले सेक्शन में जाकर आपको आपका वापस से नंबर कंफर्म कर देना है। अल्टरनेट नंबर अगर आप भरना चाहो तो भर सकते हैं, बाकी मुझे मैं नहीं भरूंगा, आप अगर चाहो तो भर सकते हैं। उसके बाद आपको अपना पासवर्ड लगाना है। पासवर्ड का मैं आपको क्राइटेरिया बता देता हूँ कि आपको पासवर्ड कैसे लगाना है। इसके इससे पहले मैं आपको अपना वोटर आईडी नंबर यहाँ पे फिल कर देता हूँ। पासवर्ड का क्राइटेरिया है, मैंने अपना नाम लगाया एट the rate, और आप कोई भी तीन या चार अंक लगा सकते हैं मैथ गणित के जो भी हैं। तो मैंने ऐसे करके अपना पासवर्ड लगाया। अपने नाम का कैपिटल फर्स्ट लेटर कैपिटल होना चाहिए, बाकी सब आप स्मॉल कर सकते हैं। उसके बाद एट the rate है जो भी आप लगाना चाहें वो यहाँ पे कर सकते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पे कंफर्म पासवर्ड कर देना है। जिसके बाद आपको सिक्योरिटी क्वेश्चन यहाँ पे चार पांच क्वेश्चन आएंगे, तो आप अपने हिसाब से जो भी भर सकते हैं। मैंने अपना व्हीकल का नंबर यहाँ पे डाल दिया है। उसके बाद आपको सिक्योरिटी पिन यहाँ पे भर देना है देख के।
उसके बाद मैं यहाँ पे चला जाता हूँ। मैंने यहाँ पे इसको सबमिट कर दिया है और आप देख सकते हैं आपको यहाँ पे रिव्यू पेज मिलेगा। इसके बाद आपको यहाँ पे my name and जो भी आप यहाँ पे सारी डिटेल को कंफर्म करके इस पर सारे चेक बॉक्स का आपको टिक करना है। अगर आप उनको टिक नहीं करोगे तो इसको आप आगे नहीं ले जा पाओगे। तो मैंने सबको यहाँ पे टिक कर दिया। I agree पे भी मैं टिक कर देता हूँ। सबमिट सेंड ओटीपी पे यहाँ पे टिक करने के बाद आपको यहाँ पे एक ओटीपी मिल जाएगा जो आपने अपना रजिस्टर नंबर भरा है। मैंने अभी बताया था आपको इस पे ओटीपी आएगा मेल और मोबाइल नंबर पे। तो अभी तो यहाँ पे फिलहाल मोबाइल नंबर पे ही आएगा, तो आपको यहाँ पे कर देना है। ओटीपी सबमिट करने के बाद आपको कंप्लीट एप्लीकेशन फॉर्म पे यहाँ पे अगला ऑप्शन खुल जाएगा। आपको कंप्लीट एप्लीकेशन फॉर्म पे क्लिक करना है। उसके बाद हमारी पर्सनल डिटेल वाला ऑप्शन हमारे सामने खुल जाएगा। आप यहाँ पे देख सकते हैं जो हमने डिटेल भर दी है वो ऑटोमेटिक फिल होके आ गई है। अब हमको यहाँ पे बाकी डिटेल भरनी है, तो यहाँ पे आप सिटीजन ऑफ इंडिया कर देंगे। अगर आप इंडिया से हैं तो बाकी देख लेना आप कौन सी कंट्री से बिलोंग करते हैं। बाकी ये फॉर्म तो इंडिया के लिए ही है। और यहाँ पे आपको ये सारे पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट आप नहीं हो, एक्स सर्विस में भी नहीं हो, और रीजनल माइनॉरिटी इसमें भी आपको नो करना है। अगर आप ई डब्ल्यू एस से हो तो इसमें यस कर देना, जो भी इसमें मांग रखा है। और हिंदू मुस्लिम जो भी आपका रीजन है आप वहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हो। बाकी आपको नो करके, और सिंगल आप मैरिड, अगर आप मैरिड हो तो आप उसको वहाँ पे मैरिड कर देना। उसके बाद आपको यहाँ पे सिक्योरिटी पिन भर देना है। सेव एंड नेक्स्ट पर कर देना आपको। उसके बाद आपका अगर आपके पास आधार कार्ड है तो आधार कार्ड तो सबके पास होगा, आपको यहाँ पे यस करना पड़ेगा और आपका आधार नंबर यहाँ पे फिल कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पे यस कर दे, जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको इस फर्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। अगर आप ये मैं स्वेच्छा से अपने आधार कार्ड नंबर साझा करने के लिए सहमत हूँ तो हमको यहाँ पे इस पर क्लिक करके अपना आधार नंबर भर देना है। मैं यहाँ पे अपना आधार नंबर भर देता हूँ, जो भी मेरा आधार कार्ड नंबर है मैंने यहाँ पे केयरफुली फिल कर दिया। आपको ध्यान रखना है ये चीज़ें छोटी छोटी आपको मिस्टेक नहीं करनी है, आपको इनको केयरफुली भरना है। उसके बाद हम यहाँ पे सिक्योरिटी पिन को यहाँ पे भर देते हैं जो भी हमें शो हो रहा है नीचे। उसके बाद सबमिट एंड नेक्स्ट कर देते हैं। जैसे हमने सबमिट एंड नेक्स्ट किया है तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे अपनी पोस्ट के लिए यहाँ पे ऑलरेडी हो रखा है, उसको आपको नहीं छेड़ना है। आपने वहाँ से रजिस्ट्रेशन किया, अगर गलती से कुछ और आता है तो इसको आप यहाँ पे कर सकते हैं। बाकी आपको सारी लैंग्वेज पे टिक कर देना है, हिंदी इंग्लिश बोलना लिखना पढ़ना हम सब जानते हैं। और उसके बाद आपको आपके एग्जाम सिटी जो जहाँ आप अपना एग्जाम सेंटर फिल करना चाहते हैं वो यहाँ पे कॉलम आ चुका है, तो आपको अपने एग्जाम सेंटर भर देना है। मैंने यहाँ पर राजस्थान जयपुर कर दिया फर्स्ट में। उसके बाद सेकंड में मैं अपना कर देता हूँ दिल्ली कर देता हूँ, और थर्ड एंड यहाँ पे चार एग्जाम सेंटर मांगे हैं, तो यहाँ पे आपको जो भी अपने हिसाब से आप देखना चाहो वो सारे सेंटर आप यहाँ पे भर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे फिल कर देता हूँ नॉर्मल से। मैंने सेकंड यहाँ पे राजस्थान जोधपुर कर दिया है एंड थर्ड दिल्ली एनसीटी कर दिया मैंने, और फोर्थ पे मैं यहाँ पे महाराष्ट्र करूँगा। जो भी आप करना चाहो कर सकते हैं।
मैंने पंजाब करके लुधियाना कर दिया है। आप इसके बाद आपको टाइपिंग में आपको यस ही करना पड़ेगा जब भी आप फॉर्म भर सकते हो। उसके बाद मैंने यहाँ पे अब आपके यहाँ पे ग्रेजुएशन की डिटेल डालनी पड़ेगी, जो आपकी बीए है फाइनल ग्रेजुएट जो भी आपने कर रखा है उसकी डिटेल यहाँ पे पास करके जो ईयर आपने पास करी है उसको भर देना है। उसके बाद आपको जो आपका बोर्ड का नाम जो आपकी यूनिवर्सिटी लगती है उसको यहाँ पे आपको फिल करना है। <clears throat> मैंने यहाँ पे यूनिवर्सिटी ऑफ राजस्थान डाल दिया है, जयपुर से हूँ मैं तो। और उसके बाद आपने कौन से सन में बीए फाइनल हुई है आपकी, आपको वो साल सेलेक्ट कर देनी है। उसके बाद आपको बैचलर ऑफ आर्ट कर देना है, यूनिवर्सिटी जो भी आपका कोर्स का नेम है, तो मैं यहाँ पे बीए कर देता हूँ। उसके बाद रिजल्ट परसेंटेज में है मेरा, तो इसमें टोटल मार्क आपके टोटल मार्क में से आपको कितने मार्क मिले हैं, टोटल मार्क जितने आपको यहाँ है 1800 में से जो भी आपको मार्क मिले हैं वो आप यहाँ पे फिल कर सकते हैं, आपकी ऑटोमेटिक परसेंटेज यहाँ पे आ जाएगी। उसके बाद आपको ये सिक्योरिटी पिन यहाँ पे भरना है, इसको सेम देखते ऊपर। उसके बाद आपको यस कर देना है। जैसे आप यस करोगे तो आपके सामने ये पोस्ट मतलब रीजन डिटेल और फर्स्ट प्रेफरेंस यहाँ पे भरने के लिए आपको बोलेगा कि आप कहाँ का, अगर आपकी जॉब लग जाती है तो आप फर्स्ट प्रेफरेंस कहाँ पे रखना चाहोगे। तो इसमें 22 स्टेट दे रखे हैं, आप अपने हिसाब से जो भी सेलेक्ट करना चाहो कर देना। मैंने अपने हिसाब से यहाँ पे फिल कर दे रहा हूँ धीरे धीरे। ऐसे आपको मान लो मुझे यहाँ पे राजस्थान फर्स्ट नंबर पे चाहिए तो राजस्थान पे जाकर मुझे एक नंबर फिल करना है, जैसे दो नंबर पे चाहिए तो वहाँ पे जाके आपको दो नंबर फिल करना है। ऐसे करके आपको 22 को सेलेक्ट कर देना है। मैंने यहाँ पे 3-4 भरे हैं, बाकी सब क्रमवाई भर दिए हैं जो भी बनता है। ऐसे कहाँ कहाँ मतलब कोई दिक्कत नहीं है, आप अपने हिसाब से देख लेना। मैं ये नहीं कहता कि अगर आप मेरी कॉपी करो, आपको जो आपको प्रेफरेंस चाहिए वो आप भर दीजिए। यहाँ पे मैंने यहाँ पे 4-5 प्रेफरेंस मेरी अपनी पसंद से भर दिए हैं, बाकी को मैंने फिल कर दिया है। उसके बाद आपको यहाँ पे सिक्योरिटी पिन भर देना है। सिक्योरिटी पिन पर जाकर आपको फिर से नेक्स्ट सबमिट एंड नेक्स्ट कर देना है। उसके बाद मेरा थोड़ा सा प्रॉब्लम हो गया, मैंने 22 को कुछ इसमें थोड़ा चेंज करना पड़ेगा, 20 को दो बार भर दिया मैंने, इसमें मेरे को 22 करना है। उसके बाद मैं यस कर देता हूँ। आप देख सकते हैं मेरा नेक्स्ट पेज खुल चुका है। आपको फोटो और लेफ्ट थंब और सिग्नेचर आपको यहाँ पे अपलोड करना है। इसको थोड़ा सा एडिट मतलब फाइल साइज को सेट करना थोड़ा मुश्किल होता है, इसके लिए मैं आपको वीडियो बना दूंगा, आपके डिस्क्रिप्शन में मैं डाल दूंगा इसका लिंक है, जो जो फोटो को रिसाइज कैसे किया जाता है। अगर आपको प्रॉब्लम आ रही है तो आप कमेंट में मुझे बता देना कितनी प्रॉब्लम आ रही है, उस हिसाब से मैं वीडियो बना के आपको दे दूंगा। वैसे मैं आपको वीडियो बना के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। उसके बाद मैंने आप सबमिट कर दिया है, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको पूरा फॉर्म का प्रिंट से पहले सबमिट करने से पहले आप एक बार सारा सब कुछ चेक कर लीजिए। अगर आपके पास सब कुछ ठीक है तो आपको नया नेम वगैरह सबको यहाँ पे टिक कर देना, और कुछ भी आपकी गलती है तो आपको एडिट का ऑप्शन मिल जाएगा ऊपर जाके।
लेफ्ट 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 साइड में जो आपको वहाँ पे डिटेल के वो सारे मिल रहे हैं, आप वहाँ पे जाके इनको कर सकते हैं। बाकी अगर आपका सब कुछ ठीक है, मेरा यहाँ पे सब ठीक है, मैंने यहाँ पे जांच लिया, सारे सब कुछ को टिक करके I agree पे क्लिक कर देना। फाइनल सबमिट मैं यहाँ पे यस कर देता हूँ। अब आप देख सकते हैं मेरा फॉर्म फाइनली सबमिट हो चुका है। अब मुझे डाउनलोड प्रिंट पे मैं यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ। मुझे यहाँ पे प्रिंट का निकालना है तो मैं यहाँ पे चला गया हूँ। मैंने यहाँ पे अपना लैपटॉप में यहाँ पे पीडीएफ है जो सेव कर लिया है। <clears throat> तो आपको समझ आया होगा कि मतलब आपको एनटीए का फॉर्म कैसे भरना है। सब कुछ सिंपल है, आराम से केयरफुली आपको डिटेल भरनी है।